धर्म और मत में भाई और बहनों अंतर होता है, इसको ध्यान और करो आप। आजकल जिनको धर्म का नाम दिया है, मत है, मत मतांतर है। धर्म अनेक नहीं होते, धर्म एक ही होता है, और वो है वैदिक धर्म, जो सृष्टि के आदि से था। हम भी आज विचलित अवस्था में हैं। हम जितने हैं वैदिक धर्मी, वैदिक का मतलब वेद को, वेद के अनुयायी जो हैं वो वैदिक हो गए, और वेद की बातों को मानना ये हमारा धार्मिक कार्य बन गया। तो हम असली मूल कौन है? वैदिक धर्मी है हम, वैदिक धर्मी। अन्य जितने हैं जो मनुष्य के द्वारा जिस चीज की स्थापना होगी वो संप्रदाय है। ध्यान करो, संप्रदाय हैं वो धर्म नहीं हो सकते। जो व्यक्ति विशेष के द्वारा जिसकी स्थापना हो वो एक व्यक्ति की मान्यता है, लेकिन वैदिक धर्म मनुष्य के द्वारा स्थापित नहीं है, ये ईश्वर के द्वारा स्थापित है। वेद ईश्वर की रचना है। और इसी का कारण है जब से ये भिन्न भिन्न मत मतांतर दुनिया में आए तभी से मानव मानव में भेद हुआ, दीवारें खड़ी हो गई, खून खराबा हो गया। अभी जो ये कार्यक्रम चल रहा है इजराइल में, और वहां पर वो इसी का तो परिणाम है, ये इसी का परिणाम, ये आतंकवाद, खून खराबा, हम रहेंगे बाकी नहीं रह सकता, यही तो सोच काम कर रही है वहां पे। और हम कौन हैं? यहां तो रोज आप गाते हैं सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु मां कश्चित् दुख, यही गाते हो ना सब सवेरे बैठ के, हे भगवान इस धरती का कोई प्राणी मनुष्य नहीं, कोई भी प्राणी दुखी ना हो, सब निरोग हों, सब सुखी हों, सब स्वस्थ हों, सब धन धान्य और भौतिक सुख सामग्री से परिपूर्ण हो। आपका तो पाठ ये है, और उनका पाठ ये जो हमारे पर ईमान नहीं लाता वो कौन है? काफिर। और उसको मौत के घाट उतारना जन्नत को पाने का तरीका। तो धरती पर शांति बताओ कैसे होगी? आप क्या गाते हो? स्वामी जी बोल रहे थे ना, अयम निजय परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैवकुटुम्बकम्। ये हमारे महापुरुषों ने गाया, ये तेरा है, ये मेरा है, ये अपना, ये पराया, छोटे लोगों की बात है। सारा विश्व का हर प्राणी मेरा परिवार है और मैं उसका हूं। ये चिंतन है वैदिक लोगों का चिंतन। अब आप सोचिए, यदि धरती का एक एक व्यक्ति सोच को लेकर चले तो आतंकवाद के लिए जगह है, इन फौजों के लिए परमाणु बम बनाने की जरूरत है। और सुनो इससे भी आगे, सहृदम सामनस्यम मैं विद्वेषम कृणोमि वह अन्यो अन्यम अभिहर्यते वत्सम जातम इवाग्न्या। ये है वेद। वेद कहता, ओ दुनिया के लोगों, अ विश्व के मनुष्यों, तुम आपस में एक दूसरे से इतना प्यार करो, ऐसे प्यार करो जैसे नवजात गाय अपने बछड़े से प्यार करती है। दुनिया में उदाहरण, जब गाय बच्चे को जन्म देती उसके ऊपर कितना मल लिपटा होता है और गौ माता उसके मल को चाट करके प्रसव वेदना भूल जाती है। वेद ये कहता है, धरती के मनुष्यों, भारत के नहीं, क्योंकि वेद भारत के लोगों के लिए नहीं है, समस्त प्राणी जगत के लिए, क्योंकि ईश्वर की प्रजा सारी दुनिया में, सबके कल्याण के लिए। तुम एक दूसरे से प्यार ऐसे करो जैसे नवजात गाय अपने बच्चे से प्यार करती। ये है वेद का मंत्र। समानी प्रपा सवो न भागा समाने युक्तरे सेव युनजमी। ऐ मनुष्यो, तुम आपस में एक दूसरे से ऐसे जुड़ करके, मिल करके, बंद करके रहो जैसे रथ के नीचे नाभि स्तर पर अरे कमानियां जुड़ी होती। कमानी समझते हो? रथ के नीचे कमानियां होती ना, एक होती दूसरे के ऊपर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, ऐसे होती ना। ऊपर वाली पर वजन पड़ता दूसरी संभालती है, और दूसरी पर वजन पड़ता तीसरी तैयार है, और तीसरी पर पड़ता चौथी तैयार है, और जब चारों जुड़ जाती हैं तो रथ को गंतव्य स्तर पर ले जाने में समर्थ हो जाती है। ये है वेदों के उपदेश कि तुम ऐसे मिल करके रहो जैसे कमानी आपस में मिल करके अपने ऊपर रखे वजन को गंतव्य स्थल पर पहुंचाती हैं। इस जीवन की धाराओं को उसी रूप में आगे बढ़ाना, संगच्छध्वम संवदध्वम संभो मनांसीजा, ये है वेद। मिलकर चलो, मिलकर बोलो, मिलकर सोचो, एक दूसरे के सुख दुख के साथी बनो।